ताज़ा तरीन अपलोड्स की नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटे के निशान को दबाना ना भूलें।
Shree Mahalakshmi Poojan, Kuber Poojan. तिजोरी अथवा रुपए रखे जाने वाले संदूक आदि को स्वस्तिक आदि से अलंकृत कर उसमें निधिपति कुबेर का आवाहन करें। आवाहयामि देवा त्वामिहामि कृपां कुरु कोशं वर्धया नित्यं त्वं परिरक्ष सुरेश्वरः। आवाहन के पश्चात ओम कुबेराय नमः इस नाम मंत्र से यथा लब्धोपचार पूजन कर अंत में इस प्रकार प्रार्थना करें। ओम धनदाय नमस्तुभ्यं निधि पद्माधिपाय च भगवन् त्वत्प्रसादेन धनधान्यादि संपदः। इस प्रकार प्रार्थना कर पूर्व पूजित हल्दी धनिया कमल गट्ठा द्रव्य दूर्व आदि से युक्त थैली तिजोरी में रखें। तुला तथा मान पूजन। सिंदूर से तराजू आदि पर स्वस्तिक बना लें। मोली लपेटकर तुलाधिष्ठात्री देवता का इस प्रकार ध्यान करना चाहिए। नमस्ते सर्वदेवानां शक्ति तत्त्वे सत्यमाश्रिता साक्षी भूता जगद्धात्रे निर्मिता विश्वयोनिना। ध्यान के बाद ओम तुलयाधिष्ठात्री देवताभ्यो नमः इस नाम मंत्र से गंध अक्षत पुष्प आदि उपचारों द्वारा पूजन कर प्रणाम करें। दीप मालिका दीपक पूजन। किसी पात्र में 11, 21 या उससे अधिक दीपकों को प्रज्वलित कर महालक्ष्मी के समीप रखकर उस दीप ज्योति का ओम दीपावल्यै नमः इस नाम मंत्र से गंध आदि उपचारों द्वारा पूजन कर इस प्रकार प्रार्थना करें। त्वं ज्योतिस्त्वं रविश्चंद्रो विद्युदग्निश्च तारकः सर्वेषां ज्योतिषां ज्योतिर्दीपावल्यै नमो नमः। दीप मालिकाओं का पूजन कर अपने आचार के अनुसार संतरा, ईख, पानी, फल, धान का लावा इत्यादि पदार्थ चढ़ाएं। धान का लावा खील गणेश, महालक्ष्मी तथा अन्य सभी देवी देवताओं को भी अर्पित करें। अंत में अन्य सभी दीपकों को प्रज्वलित कर संपूर्ण ग्रह अलंकृत करें।
अब सब हाथ जोड़ करके आरती उतारें। इस प्रकार भगवती महालक्ष्मी तथा उनके सभी अंग प्रत्यंगों का एवं उपांगों का पूजन कर लेने के अनंतर प्रधान आरती करनी चाहिए। इसके लिए एक थाली में स्वस्तिक आदि मांगलिक चिन्ह बनाकर चावल तथा पुष्पों के आसन पर किसी दीपक आदि में घृतयुक्त बत्ती प्रज्वलित करें। एक पृथक पात्र में कपूर भी जलाएं और वह पात्र भी थाली में यथास्थान रख लें। आरती थाल का जल से प्रोक्षण कर लें। पुनः आसन पर खड़े होकर अन्य पारिवारिक जनों के साथ घंटानाद पूर्व निम्न आरती गाते हुए सांग महालक्ष्मी जी की मंगल आरती करें। ओम जय लक्ष्मी माता, मैया जय लक्ष्मी माता, तुमको निस दिन सेवत, मैया जी को निस दिन सेवत, हरि विष्णु धाता। ओम जय लक्ष्मी माता। उमा रमा ब्रह्माणी तुम ही जग माता, मैया तुम ही जग माता। सूर्य चंद्रमा ध्यावत नारद ऋषि गाता। ओम जय लक्ष्मी माता। दुर्गा रूप निरंजन सुख संपत्ति दाता, मैया सुख संपत्ति दाता। जो कोई तुमको ध्यावत, मैया जी को निस दिन ध्यावत, रिद्धि सिद्धि धन पाता। ओम जय लक्ष्मी माता। तुम पाताल निवासिन तुम ही शुभदाता, कर्म प्रभाव प्रकाशिन भवनिधि की त्राता। ओम जय लक्ष्मी माता। जिस घर तुम रहती तहाँ सब सद्गुण आता। ओ मैया सब सद्गुण आता, सब संभव हो जाता, मन नहीं घबराता। ओम जय लक्ष्मी माता।
तुम बिन यज्ञ न होते वस्त्र न हो पाता, ओ मैया वस्त्र न हो पाता। खान पान का वैभव, खान पान का वैभव सब तुमसे आता। ओम जय लक्ष्मी माता। शुभ गुण मंदिर सुंदर क्षीरो दधि जाता, ओ मैया क्षीरो दधि जाता। रत्न चतुर्दश तुम विन, रत्न चतुर्दश तुम विन कोई नहीं पाता। ओम जय लक्ष्मी माता। श्री महालक्ष्मी जी की आरती जो कोई नर गाता, ओ मैया प्रेम सहित गाता। उर आनंद समाता, उर आनंद समाता, पाप उतर जाता। ओम जय लक्ष्मी माता। बोले महालक्ष्मी मैया की जय। अब सभी लोग अपने हाथों में पुष्प लेकर के पुष्पांजलि अर्पित करें। ओम जजे न यजमय जंत देवास्तानि धर्माणि प्रथमान्यासन्नः तेहनाकं महिमानः सचन्त यत्र पूर्वे साध्याः सन्ति देवाः। हरिः ओम। राजाधिराजाय प्रसय्य साहिने नमो वयं वैश्रवणाय कुर्महे। समे कामान काम कामाय मह्यं कामेश्वरो वैश्रवणो ददातु। कुबेराय वैश्रवणाय महाराजाय नमः। हरिः ओम। स्वस्ति साम्राज्यं भोज्यं स्वराज्यं वैराज्यं पारमेष्टं राज्यं महाराज्यमाधिपत्यं समन्तपर्यायै स्यात् सार्वभौमः सर्वायुषान्ता दापदार्थात् पृथिव्यै समुद्रपर्यन्तायाः एकराणिति तदप्यशेष श्लोको भिगीतो दारप्रदात मरुतः परिवेष्टारो मरुतस्या वसन्ग्रहे। ॐ आवीक्षतस्य काम प्रेर्वे विश्वे देवा सभासद इति। हरिः ओम। विश्वतक्षसुरतः विश्वतो मुखो विश्वतो बाहुरतविस्तस्मात् संबाहुभ्यां धमति संपत्रैर्द्यावा भूमि जनयन् देव एकः। हरिः ओम। महालक्ष्म्यै च विद्महे विष्णुपत्न्यै च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्। या श्री स्वयं सुकृतिनां भवनैष लक्ष्मीं पापात्मनां कृतधियां हृदये सुबुद्धि श्रद्धां सतां कुलजनां प्रभुवस्य लज्जां त्वां तां नतास्म परिपालयतेव विश्वम्। ओम महालक्ष्मी नमः। मंत्र पुष्पांजलिं समर्पयामि। हाथ में लिए फूल महालक्ष्मी की प्रतिमा पर चढ़ा दें। प्रदक्षिणा कर साष्टांग प्रणाम करें। पुनः हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थना करें। ओम नमस्ते सर्वदेवानां वरदासि हरप्रिये या गतिस्त्वप्रपन्नानां सा मे भूयात् दर्शनात्। आवाहनं न जानामि न जानामि विसर्जन पूजां चैव न जानामि क्षमस्व परमेश्वरः। मंत्रहीनं क्रियाहीनं भक्तिहीनं सुरेश्वरे यत्पूजितं मया देवी परिपूर्णं तदस्तु मे। त्वमेव माता च पिता त्वमेव, त्वमेव बन्धो च सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव, त्वमेव सर्वं मम देव देव। पापोऽहं पापकर्माहं पापात्मा पापसंभव त्राहि मां परमेशानि सर्वपापहरा भव। अपराध सहस्राणि क्रियन्ते हर्निशं मया दासोऽयमिति मां मत्वा क्षमस्व परमेश्वरि। सरजनिलये सरोजहस्ते धवलता साङ्गुकन्ध्यमाल्यशोभे भगवती हरिवल्लभे मनोज्ञे त्रिभुवनभूतकरी प्रसीद मह्यम। पुनः प्रणाम करें। ओम अनेन यथा शक्यत्य अर्चनेन श्री महालक्ष्मी प्रसीदतु। यह कहकर सभी लोग माता के चरणों में जल छोड़ दें। ब्राह्मण एवं गुरुजनों को प्रणाम कर चरणामृत तथा प्रसाद वितरण करें। विसर्जन पूजन के अंत में हाथ में चावल लेकर नूतन भगवान श्री गणेश जी एवं महालक्ष्मी जी की प्रतिमा को छोड़कर अन्य सभी आवाहित प्रतिष्ठित एवं पूजित देवताओं को अक्षत छोड़ते हुए निम्न मंत्र से विसर्जित करें। यान्तु देवगणा सर्वे पूजमादाय मामकीं इष्टकाम समृद्ध्यर्थं पुनरागमनाय च।
सभी देवताओं से प्रार्थना करें कि हे प्रभु, आप सभी ने आकर के हमारी पूजा में हमको आशीर्वाद दिया, अब आप ऐसा आशीर्वाद दें कि जब जब हम पूजा कराएं तब तब आप हमारी पूजा में उपस्थित हों और हमें आशीर्वाद दें। ऐसा बोल करके भगवान के चरणों में अक्षत समर्पित करें। यथास्थान सभी देवताओं का विसर्जन करें। श्री महालक्ष्मी पूजन। भगवती महालक्ष्मी चल एवं अचल, दृश्य एवं अदृश्य सभी संपत्तियों, सिद्धियों एवं निधियों की अधिष्ठात्री साक्षात नारायणी है। भगवान श्री गणेश सिद्धि बुद्धि के एवं शुभ और लाभ के स्वामी तथा सभी अमंगलों एवं विघ्नों के नाशक हैं। ये सतबुद्धि प्रदान करने वाले हैं। अतः इनके संवेत पूजन से सभी कल्याण, मंगल एवं आनंद प्राप्त होते हैं। कार्तिक कृष्ण अमावस्या को भगवती श्री महालक्ष्मी जी एवं भगवान श्री गणेश जी की नूतन प्रतिमाओं का प्रतिष्ठा पूर्वक विशेष पूजन किया जाता है। पूजन के लिए किसी चौकी अथवा कपड़े के पवित्र आसन पर श्री गणेश जी के दाहिने भाग में माता महालक्ष्मी को स्थापित करना चाहिए। पूजन के दिन घर को स्वच्छ कर पूजन स्थान को भी पवित्र कर लेना चाहिए और स्वयं भी पवित्र होकर श्रद्धा भक्ति पूर्वक सायं काल में इनका पूजन करना चाहिए। मूर्तिमयी श्री महालक्ष्मी जी के पास ही किसी पवित्र पात्र में केसर युक्त चंदन से अष्टदल कमल बनाकर उस पर द्रव्य लक्ष्मी रुपयों को भी स्थापित करके एक साथ ही दोनों की पूजा करनी चाहिए। पूजन सामग्री को यथा स्थान रख लें। सर्वप्रथम पूर्व की ओर मुख करके अथवा उत्तर की ओर मुख हो आचमन, पवित्री धारण, मार्जन, प्राणायाम कर अपने ऊपर तथा पूजा सामग्री पर निम्न मंत्र पढ़कर जल छिड़कें। ओम अपवित्रः पवित्रो वा सर्वावस्थां गतोपि वा यः स्मरेत् पुंडरीकाक्षं स बाह्याभ्यन्तरः शुचिः। आसन शुद्धि करें, स्वस्ति वाचन पाठ करें और हाथ में जल अक्षत लेकर पूजन का संकल्प करें। ओम श्री विष्णु श्री विष्णु श्री विष्णु अद्य श्री ब्राह्मणों द्वितीय परार्धे श्री श्वेत वाराह कल्पे वैवस्वत मन्वंतरे अष्टाविंशतितमे अमुक गोत्रोत्पन्नोहम अमुक नामनोहम अपना गोत्र और अपना नाम, मासा नाम मासोत्तमे महीने का नाम, कार्तिक मासे कृष्ण पक्षे पुण्यामावस्यायां तिथौ अमुक वासरे अमुक गोत्रोत्पन्नो हम अपना गोत्र, अपना नाम और बोलें अहम श्रुति स्मृति प्राणोक्त फल प्राप्तिर कामनया ज्ञाता ज्ञात कायिक वाचिक मानसिक सकल पाप निवृत्ति पूर्वकम स्थिर लक्ष्मी प्राप्तये श्री महालक्ष्मी प्रीत्यर्थम महालक्ष्मी पूजनम कुबेर आदि नाम पूजनम अहम च करिष्ये। तदंगत्वेन गौरी गणपत्यादि पूजनम च करिष्ये। यह संकल्प वाक्य पढ़कर जल चावल आदि गणेश जी के समीप छोड़ें। इसके अनंतर सर्वप्रथम श्री गणेश जी का पूजन करें। गणेश पूजन से पूर्व उस नूतन प्रतिमा की निम्न रीति से प्राण प्रतिष्ठा कर लें। बाएं हाथ में चावल लेकर निम्न मंत्रों को पढ़ते हुए दाहिने हाथ से उन चावलों को श्री गणेश जी की प्रतिमा पर छोड़ता जाए। ओम मनो ज्योतिर्युखता माजस्य बृहस्पतिं जज्ञमिमं तनोत्वरिष्ठं जज्ञगुं समिमं दधातु विश्वे देवास इह मादयन्तामो प्रतिष्ठा। अस्यै प्राणः प्रतिष्ठन्तु अस्यै प्राणाक्षरन्तु च अस्यै देवत्वमर्चायै मामहेति स कश्चनः। इस प्रकार प्रतिष्ठा कर भगवान श्री गणेश जी के षोडशोपचार पूजन करें। तदनंतर नवग्रह पूजन करें, षोडश मातृका पूजन करें, कलश पूजन करें और इसके बाद प्रधान पूजा में भगवती महालक्ष्मी का पूजन करें। पूजन से पूर्व नूतन प्रतिमा तथा द्रव्य लक्ष्मी की प्राण प्रतिष्ठा करें। ओम मनो ज्योतिर्युखता माजस बृहस्पति जजमिमं तनोत्वरिष्ठं जज्ञगुं समिमं दधातु विश्वे देवास इह मादयन्तामो प्रतिष्ठः। अस्यै प्राणा प्रतिष्ठन्तु अस्यै प्राणाक्षरन्तु च अस्यै देवत्वमर्चायै मामहेति च कश्चनः। इस मंत्र को पढ़कर पूर्वोक्त रीति से प्राण प्रतिष्ठा कर लें। सर्वप्रथम भगवती महालक्ष्मी का हाथ में फूल लेकर इस प्रकार ध्यान करें। या सा पद्मासनस्था विपुलकटतटी पद्मपत्रायताक्षी गंभीरावर्तनाविस्तन भरनविता शुभ्रवस्त्रोत्तरीयः या लक्ष्मीर्दिव्यरूपै मणिगणखचितैः स्थापिता हेमकुंभैः सा नित्यं पद्महस्ता मम वसतु गृहे सर्वमांगल्ययुक्तः।
ॐ हिरण्यवर्णां हरिणीं सुवर्णरत्नस्यजां चन्द्रां हिरण्मयीं लक्ष्मीं जातवेदो आवह। ॐ श्री महालक्ष्म्यै नमः। ध्यानार्थे पुष्पं समर्पयामि। अब महालक्ष्मी जी का आवाहन करें। सर्वलोकस्य जननीं सर्वसौख्यप्रदायिनीं सर्वदेवमयामीं देवी महावाहयाम्यहम्। ॐ ताम आवह जातवेदो लक्ष्मीमनपगामिनीं यस्यां हिरण्यं विन्देयं गामश्वं पुरुषानहम्। ओम श्री महालक्ष्मी नमः। महालक्ष्मी महावायामि स्थापयामि। आवाहनार्थे पुष्पाणि समर्पयामि। आसन। ॐ तप्त कांचनं वर्णाभं मुक्तामणि विराजितम् अमलं कमलं दिव्य आसनं प्रतिगृह्यताम्। ॐ अश्वपूर्वां रथमध्यां हस्तिनाथ प्रमोदिनीं श्रियं देवीमुपवये श्रीमादेवी जुखताम्। ओम श्री महालक्ष्मी नमः। आसनं समर्पयामि। आसन के लिए कमल आदि के पुष्प अर्पण करें। पाद्यम। ॐ गंगादितीर्थ संभूतं गंधपुष्पादिवीर्युतं पाद्यं ददाम्यहं देवीं ग्रहाणासु नमोस्तु ते। ॐ कां सोस्मितां हिरण्यप्राकारां मार्दां ज्वलन्तीं तृप्तां तर्पयन्तीं पद्मे स्थितां पद्मवर्णां तामिहो वव्वये श्रियम्। ॐ महालक्ष्मी नमः। पादयोपाद्यं समर्पयामि। चंदन पुष्प आदि युक्त जल अर्पित करें। महालक्ष्मी जी को अर्घ प्रदान करें। ॐ अष्टागंध समायुक्तं स्वर्णपात्र पूरितम् अर्घं ग्रहाण मद्दत्तं महालक्ष्मी नमोस्तुते। ॐ चंद्रां प्रभासां यशसां ज्वलन्तीं श्रियं लोके देवदुष्टामुदारां तां पद्मिनीमीं शरणं प्रपद्ये अलक्ष्मीर्मे नश्य त्वां त्वां वृणे। ओम श्री महालक्ष्मी नमः। हस्तयो अर्घं समर्पयामि। अष्टागंध मिश्रित जल अर्घ पात्र से देवी के हाथों में दें। ॐ सर्वलोकस्य या शक्ति ब्रह्म विष्णुवदि विश्वस्तुतः ददाम्या आचमनं तस्यै महालक्ष्मी मनोहरम्। ॐ आदित्यवर्णे तपसोऽधिजातो वनस्पतिस्तव वृक्षोत बिल्वः तस्य फलानि तपसानुदन्तु या अंतरायाश्च बाह्य अलक्ष्मीः। ओम महालक्ष्मी नमः। आचमनीयं जलं समर्पयामि। आचमन के लिए जल चढ़ाएं।
और स्नान। मंदाकिन्यः समानीर्ते हेवारंभो हुवासितः स्नानं कुरुष्व देवेशि सलिलैश्च सुगंधिभिः। ओम महालक्ष्मी नमः। स्नानं समर्पयामि। स्नानीयं जलम अर्पित करें। स्नानान्ते आचमनीयं जलम समर्पयामि। स्नान के बाद ओम महालक्ष्मी नमः ऐसा उच्चारण कर आचमन के लिए जल दें। ओम कामधेनु समुत्पन्नं सर्वेषां जीवनं परं पावनं यज्ञहेतुश्च पयः स्नानार्थ अर्पितम्। ॐ पयः पृथिव्यां पय औषधीषु पयो दिव्यन्तरिक्षे पयोधाः पयस्वतीः प्रदिशः सन्तु मह्यम्। ओम महालक्ष्मी नमः। पय स्नानं समर्पयामि। पय स्नानान्ते शुद्धोदक स्नानं समर्पयामि। गौ के कच्चे दूध से स्नान कराएं, पुनः शुद्ध जल से स्नान कराएं। ॐ पयसस्तु समुद्भूतं मधुराम्लं शशिप्रभं दध्यानीतं मया देवी स्नानार्थं प्रतिगृह्यताम्। ॐ दधिक्रावणो अकारिषं जिष्णोरसस्ववाजिनः सुरभीनो मुखा करत्प्रण आयोगिंखि तारिखतः। ॐ महालक्ष्म्यै नमः। दधि स्नानं समर्पयामि। दधि स्नानान्ते शुद्धोदक स्नानं समर्पयामि। दधि के स्नान कराने के बाद फिर शुद्ध जल से स्नान कराएं। श्री महालक्ष्मी पूजन। ओम घृत स्नानम। ओम नवनीत समुत्पन्नं सर्वसंतोषकारकं घृतं तुभ्यं प्रदास्यामि स्नानार्थं प्रतिगृह्यताम्। ॐ घृतं घृतपावानः पिबतः वशां वशा पावानः पिबतान्तरिक्षहविरसि स्वाहा। दिशः प्रदिशः आदिशो विदिशः उद्दिशो दिग्भ्यः स्वाहा। ॐ महालक्ष्म्यै नमः। घृत स्नानं समर्पयामि। घृत स्नानान्ते शुद्धोदक स्नानं समर्पयामि। घी के स्नान के बाद शुद्ध जल से स्नान कराएं। ॐ तत्पुष्पं समुद्भूतं सुस्वादु मधुरं मधु तेजः पुष्टिकरं दिव्यं स्नानार्थं प्रतिगृह्यताम्।
ॐ मधुवातारितायते मधुचरन्ति सिन्धवः माध्वीर्नः सन्तोषधीः मधुनक्तमुतोषतो मधुपार्थिवगुंरजः मधुः द्यौरस्ति नः पिताः मधुं मां नो वनस्पतिर्धुमां ग्वं अस्तु सूर्यः माध्वीर्गावो भवन्तु नः। ॐ महालक्ष्म्यै नमः। मधु स्नानं समर्पयामि। मधु स्नानान्ते शुद्धोदक स्नानं समर्पयामि। मधु अर्थात शहद से स्नान कराएं, पुनः शुद्ध जल से स्नान कराएं। अब श्री महालक्ष्मी जी को शक्कर से स्नान कराएं।
ॐ इक्षुसार समुद्भूता शर्करा पुष्टिकारिकः मलापहारिका दिव्या स्नानार्थं प्रतिगृह्यताम्। ॐ अपां गुं रसमुदयस गुं सूर्ये सन्तगुं समाहितम् अपां गुं रसस्य यो रसस्तम्भो ग्रहणामुत्यमुपयामगृहीतो सीन्द्राय त्वा जुष्टं ग्रहणं मे सतेजो निर्द्राय त्वां जुष्टतमम्।
ॐ महालक्ष्मी नमः। शर्करा स्नानं समर्पयामि। शर्करा स्नानान्ते शुद्धोदक स्नानं समर्पयामि। अब महालक्ष्मी जी को पंचामृत स्नान कराएं।
ॐ पयोदधिः घृतं चैव मधुशर्करयान्वितं पंचामृतं मया नीतं स्नानार्थं प्रतिगृह्यताम्। ॐ पञ्चनद्यः सरस्वतीमपि यन्ति सहस्रोशतः सरस्वती तु पञ्चदासो देशो भवत्सरितः।
ॐ महालक्ष्मी नमः। पंचामृत स्नानं समर्पयामि। पंचामृत स्नानान्ते शुद्धोदक स्नानं समर्पयामि। पंचामृत स्नान के अनंतर शुद्ध जल से स्नान कराएं। यदि अभिषेक करना अभिष्ट हो तो शुद्ध जल या दुग्ध आदि से श्री सूक्त का पाठ करते हुए अखंड जलधारा से स्नान अभिषेक कराएं। मृण्मय प्रतिमा अखंड जलधारा से क्षरित ना हो जाए, इस आशय से धातु की मूर्ति या द्रव्य लक्ष्मी पर अभिषेक किया जाता है। इसे पृथक पात्र में कराना चाहिए। गंधोदक स्नानम।
ॐ मलयाचल संभूतं चंदनागुर संभवं चंदनं देवदेवेशि स्नानार्थं प्रतिगृह्यताम्।
ओम महालक्ष्मी नमः। गंधोदक स्नानं समर्पयामि।
गंध चंदन मिश्रित जल से स्नान कराएं। शुद्धोदक स्नानम। ॐ मंदाकिन्यास्तु यद्वारि सर्वपापहरं शुभं तदिदं कल्पितं तुभ्यं स्नानार्थं प्रतिगृह्यताम्। ॐ महालक्ष्म्यै नमः। शुद्धोदक स्नानं समर्पयामि। गंगा जल अथवा शुद्ध जल से स्नान कराएं। तदनंतर प्रतिमा का अंग प्रोक्षण कर पोंछकर उसे यथास्थान रख दें और आसन पर स्थापित करें और निम्न रूप से उत्तरांग का पूजन करें। आचमन। शुद्धोदक स्नान के बाद महालक्ष्मी नमः ऐसा कहकर आचमनी से जल छोड़ें। माँ लक्ष्मी जी को वस्त्र अर्पित करें।
ॐ दिव्या अंबरं नूतनं हि क्षोमं त्वन्मनोहरं दीयमानं मया देवी ग्रहणा जगदम्बिके। ॐ उपैतु मां देवसखा कीर्तिश्च मणिना सह प्रादुर्भूतोऽस्मि राष्ट्रेऽस्मिन् कीर्तिमृद्धिं ददातु मे।
ओम महालक्ष्मी नमः। वस्त्रं समर्पयामि। आचमनीयं जलं समर्पयामि। वस्त्र अर्पित करें, आचमनी से जल दें। उपवस्त्रम।
ॐ कंचुकीमुपवस्त्रं च नानारत्नैः समन्वितं गृहाणात्वं मया दत्तं मंगले जगदीश्वरी।
ओम महालक्ष्मी नमः। उपवस्त्रं समर्पयामि। आचमनीयं जलं समर्पयामि। कंचुकी आदि उत्तरीय वस्त्र चढ़ाएं, आचमन के लिए जल दें। मधुपर्कम।
कांसे कांसेन पिहितो दधि मध्वांज संयुतः मधुपर्को मया नीतः पूजार्थं प्रतिगृह्यताम्।
ओम महालक्ष्मी नमः। मधुपर्कम समर्पयामि। आचमनीयं जलं समर्पयामि। कांस्य पात्र में स्थित मधुपर्क समर्पित करें, आचमन के लिए जल दें। आभूषण।
रत्न कंकण वैदुर्य मुक्ताहारादिकानि च सुप्रसन्नेन मनसा दत्तानि स्वयकुरुष्व भो। ॐ क्षुत्पासामलां ज्येष्ठाम् अलक्ष्मी नाशयाम्यहम् अभूति संभूति च सर्वाण्यर्दुमे ग्रहात्।
ओम महालक्ष्मी नमः। नाना विधानि कुंडल कटकानि आभूषणानि समर्पयामि। गंध स्नान।
श्रीखंडं चंदनं दिव्यं गंधाढ्यं सुमनोहरं विलेपनं सुरश्रेष्ठ चंदनं प्रतिगृह्यताम्। ॐ गन्धद्वारां दुराधर्षां नित्यपुष्टां करीषिणीम् ईश्वरीं सर्वभूतानां तामिहो वव्वये श्रियम्।
महालक्ष्मी नमः गंधम समर्पयामि। अनामिका अंगुली से केसर आदि मिश्रित चंदन माता को अर्पित करें। रक्त चंदन। ओम रक्त चंदन सम्मिश्रम पारिजात समुद्भवम मया दत्तं महालक्ष्मी चंदनम प्रतिगृह्यताम। ओम महालक्ष्मी नमः रक्त चंदनम समर्पयामि। अनामिका से रक्त चंदन चढ़ाएं। सिंदूर।
ॐ सिन्दूरं रक्तवर्णं च सिन्दूरतिलकप्रिये भक्त्या दत्तं मया देवी सिन्दूरं प्रतिगृह्यताम्। ॐ सिन्धोरिव प्राध्वने सुघनासु वातः प्रमीय पतयन्ति जिह्वाः घृतस्य धारा अर्शो न बाजी काष्ठा विन्दनु विर्वै पिनन्वानः। ॐ महालक्ष्मी नमः सिन्दूरं समर्पयामि।
देवी जी को सिंदूर चढ़ाएं।
ॐ कुमकुम कुमकुमं कामदं दिव्यं कुमकुमं कामरूपिणम् अखंड काम सौभाग्यं कुमकुमं प्रतिगृह्यताम्।
ओम महालक्ष्मी नमः कुमकुम समर्पयामि। कुमकुम अर्पित करें। पुष्पसार इतर।
ॐ तैलानि च सुगन्धीनि द्रव्याणि विविधानि च मया दत्तानि लेपार्थं गृहाणा परमेश्वरः। ॐ महालक्ष्म्यै नमः सुगंधि द्रव्यं समर्पयामि। सुगंधि तेल पुष्पसारं च समर्पयामि।
माता को चावल चढ़ाएं।
ॐ अक्षताश्च सुरश्रेष्ठे कुङ्कुमाक्तः सुशोभिताः मया निवेदिता भक्त्या गृहाणा परमेश्वरी। ॐ महालक्ष्म्यै नमः अक्षतान् समर्पयामि। कुङ्कुमाक्तम् अक्षतम् अर्पित करें।
अब माँ को पुष्पमाला एवं पुष्प अर्पित करें।
ॐ माल्यादीनि सुगन्धीनि मालत्यादीनि वै प्रभो मया नीतानि पुष्पाणि पूजार्थं प्रतिगृह्यताम्। ॐ मनसः काममाकूतिं वाचः सत्यमसीमहि। पशूनां रूपमन्यस्य मयि श्रीः श्रयतां सतः। ॐ महालक्ष्म्यै नमः पुष्पं पुष्पमालां च समर्पयामि।
देवी जी को पुष्पों तथा पुष्पमालाओं से अलंकृत करें। यथा संभव लाल कमल के फूलों से पूजा करें। दुर्वांग।
ॐ विष्णुवादि सर्वदेवानां प्रिया सर्वसुशोभनां क्षीरसागर संभूते दुर्वांग स्वीकुरु सर्वदा। ॐ महालक्ष्म्यै नमः दुर्वांकुरां समर्पयामि।
माँ लक्ष्मी जी को दूब अर्पित करें। आइए अब माँ लक्ष्मी जी की अंग पूजा करें। रोली कुमकुम मिश्रित अक्षत पुष्पों से निम्नांकित एक एक नाम मंत्र पढ़ते हुए अंग पूजा करें। श्री लक्ष्मी पूजन अंग पूजा। रोली कुमकुम मिश्रित चावलों से और पुष्पों से निम्नांकित एक एक नाम मंत्र पढ़ते हुए अंग की पूजा करें।
ओम चपलाय नमः पादौ पूजयामि। ओम चंचलाय नमः जानुनी पूजयामि। ओम कमलाय नमः कटिं पूजयामि। ओम कात्यायन्यै नमः नाभिं पूजयामि। ओम जगन्मात्रै नमः जठरं पूजयामि। ओम विश्ववल्लभाय नमः वक्षस्थलं पूजयामि। ओम कमलवासिन्यै नमः हस्तौ पूजयामि। ओम पद्माननाय नमः ओम मुखं पूजयामि। ओम कमलपत्राक्षै नमः ओम नेत्रत्रयं पूजयामि। ओम श्रियै नमः ओम शिरः पूजयामि। ओम महालक्ष्म्यै नमः सर्वांग पूजयामि।
अष्ट सिद्धि पूजनम। इस प्रकार अंग पूजा के अनंतर पूर्व आदि क्रम से आठों दिशाओं में आठों सिद्धियों की पूजा कुमकुमाक्त अक्षतों से देवी महालक्ष्मी के पास निम्नांकित मंत्रों से अर्पित करें।
ओम अणिम्ने नमः
पूर्व की तरफ छोड़ें।
ओम महिम्ने नमः अग्निकोण। ओम गरिम्णे नमः
दक्षिण की ओर।
ओम लघिम्ने नमः नैऋत्य की ओर। ओम प्राप्त्यै नमः पश्चिम की ओर। ओम प्रकाम्यै नमः
नैऋत्य वायव्य की ओर।
ओम ईशितायै नमः
उत्तर की ओर।
ओम वसिताय नमः
ऐशान्य की ओर। अष्टलक्ष्मी पूजनम। तदनंतर पूर्व आदि क्रम से आठों दिशाओं में महालक्ष्मी के पास कुमकुमाक्त अक्षत तथा पुष्पों से एक एक नाम मंत्र पढ़ते हुए आठ लक्ष्मियों का पूजन करें।
ओम आद्यलक्ष्म्यै नमः। ओम विद्यालक्ष्म्यै नमः। ओम सौभाग्यलक्ष्म्यै नमः। ओम अमृतलक्ष्म्यै नमः। ओम कामलक्ष्म्यै नमः। ओम सत्यलक्ष्म्यै नमः।
ओम भोगलक्ष्म्यै नमः। ओम योगलक्ष्म्यै नमः। धूप का दर्शन कराएं। ओम वनस्पति रसोद्भूतो गंधाढ्य सुमनोहरः आग्नेय सर्वदेवानां धूपोऽयं प्रतिगृह्यताम्। ॐ कर्दमेन प्रजाभूता मयि संभव कर्दमः श्रियं वासय मे कुले मातरं पद्ममालिनीम्। ओम महालक्ष्मी नमः। धूपम आघ्रापयामि। माता लक्ष्मी को दीप का दर्शन कराएं। ओम कार्पासवर्त संयुक्तं घृतयुक्तं मनोहरं तमोनाशकरं दीपं गृहाणा परमेश्वरी। आपः सृजन्तु चिग्दानि चिक्लीता वसमे ग्रहे निच देवीं मातरं श्रियः वासय मे कुले। ओम महालक्ष्मी नमः। दीपम दर्शयामि। दीपक दिखाएं और फिर हाथ धो लें। नैवेद्य। ओम नैवेद्यं गृहीतां देवीं वक्षभोज्य समन्वितं षडशैरन्वितं दिव्यं लक्ष्मीं देवी नमोस्तुते। ओम आर्दः पुष्टकरीं पुष्टिं पिंगलां पद्ममालिनीं चंद्रां हिरण्मयीं लक्ष्मीं जातवेदो आवह। ओम महालक्ष्मी नमः। नैवेद्यं निवेदयामि। मध्ये पानीयम् उत्तरापोषणार्थं हस्त प्रक्षालनार्थं मुख प्रक्षालनार्थं च जलं समर्पयामि। देवी जी को नैवेद्य निवेदित कर पानीय जल एवं हस्त आदि प्रक्षालन के लिए भी जल अर्पित करें। करोद्वनर्थ ओम महालक्ष्मी नमः यह कहकर करोद्वर्तन के लिए हाथों में चंदन उल्पित करें। ओम शीतलं निर्मलं तोयं कर्पूरेण सुवासितं आचम्यतां जलं तत् प्रसीद परमेश्वरी। ओम महालक्ष्मी नमः। आचमनीयं जलं समर्पयामि। नैवेद्य निवेदन करने के अनंतर आचमन के लिए जल दें। ऋतुफल। ओम फलेन फलितं सर्व त्रैलोक्यं सचराचरं तस्मात् फलप्रदानेन पूर्णाः सन्तु मनोरथा। ओम महालक्ष्मी नमः। अखंड ऋतुफलम समर्पयामि। आचमनीयं जलं च समर्पयामि। ऋतुफल अर्पित करें तथा आचमन के लिए जल दें।
तांबूल पुंगी फल। ओम पुंगी फलम महदिव्यम नागवल्ली दलर्युतम एलाचूर्णादि संयुक्तं तांबूलं प्रतिगृह्यताम्। ओम आर्दाय कर्णिं यष्टिं सुवर्णां हेममालिनीं सूर्यां हिरण्मयीं लक्ष्मीं जातवेदो आवह। ओम श्री महालक्ष्मी नमः। मुखवासार्थे तांबूलम समर्पयामि। एला लवंगादि पुंगी फलयुक्त तांबूल अर्पित करें। माँ लक्ष्मी को दक्षिणा प्रदान करें। ओम हिरण्यगर्भगर्भस्थं हेमबीजं विभावसोः अनंत पुण्यफलदमतः शांतिं प्रयच्छ मे। ओम ताम आवह जातवेदो लक्ष्मीमनपगामिनीं यस्यां हिरण्यं प्रभूतं गावो दास्वेशान विन्देयं पुरुषानहम्। ओम महालक्ष्मी नमः। दक्षिणां समर्पयामि। नीरांजन। माँ लक्ष्मी जी की आरती करें तथा जल छोड़ें, हाथ धो लें। ओम चक्षुर्दम सर्वलोकानां तिमिरस्य निवारणम् आरार्तिक्यं कल्पितं भक्त्या ग्रहाणा परमेश्वरिः। माँ लक्ष्मी जी की परिक्रमा करें। यानि कानि च पापानि जन्म जन्मांतर कृतानि च तानि सर्वाणि नश्यन्तु प्रदक्षिणा पदे पदे। महालक्ष्मी जी से प्रार्थना करें हाथ जोड़ करके। सुरासुरेन्द्रादिकिरीट मौक्तिकैर्युक्तं सदा तव पादपङ्कजं परावरं पातु वरं सुमङ्गलं नमामि भक्त्याखिलकामसिद्धये। भवानी त्वं महालक्ष्मी सर्वकामप्रदायिनी सुपूजिता प्रसन्नास्यान् महालक्ष्मी नमोस्तुते। नमस्ते सर्वदेवानां वरदासी हरप्रिये या गतिस्त्वा प्रपन्नानां सा मे भूयात् त्वदर्चनात्। ओम महालक्ष्मी नमः। प्रार्थना पूर्वकम नमस्कारं समर्पयामि। प्रार्थना करते हुए प्रणाम करें। समर्पण पूजन के अंत में करते नानेन पूजनेन भगवती महालक्ष्मी देवी प्रियंताम न मम, यह वाक्य उच्चारण कर समस्त पूजन कर्म भगवती महालक्ष्मी को समर्पित करें तथा जल छोड़ें।
भगवती महालक्ष्मी के यथालोपधोपचार पूजन के अनंतर महालक्ष्मी पूजन के अंगरूप श्री देहली विनायक मसी पात्र, लेखनी सरस्वती, कुबेर तुलामान तथा दीपकों की पूजा की जाती है। संक्षेप में उन्हें भी यहाँ दिया जा रहा है। सर्वप्रथम देहली विनायक की पूजा की जाती है। ओम व्यापारी प्रतिष्ठान आदि में दीवालों पर और श्री गणेशाय नमः स्वस्तिक चिन्ह शुभ लाभ आदि मांगलिक एवं कल्याणकर शब्द सिंदूर आदि से लिखे जाते हैं। इन्हीं शब्दों पर ओम देहली विनायकाय नमः इस नाम मंत्र द्वारा गंध पुष्प आदि से पूजन करें। श्री महाकाली दावत पूजनम। ओम स्याही युक्त दावात को भगवती महालक्ष्मी के सामने पुष्प तथा अक्षत पुंज में रखकर उसमें सिंदूर से स्वस्तिक बना दें तथा मौली लपेट दें और श्री महाकाल्यै नमः इस नाम मंत्र से गंध पुष्प आदि पंचोपचारों से या षोडशोपचारों से दावात में भगवती महाकाली का पूजन करें और अंत में इस प्रकार प्रार्थना पूर्वक उन्हें प्रणाम करें। कालिके त्वं जगन्मातर मसी रूपेण वर्तसे उत्पन्ना त्वं च लोकानां व्यवहार प्रसिद्धये। या कालिका रोगहरा सुवन्द्या भक्तै समस्तर व्यवहार रक्षै जनैर्जनानां भयभारिणी च लोकमाता मम सौख्यदास्तु। लेखनी पूजन। लेखनी कलम पर मौली बांधकर सामने रख लें और लेखनी निर्मिता पूर्वं ब्राह्मणा परमेष्टिना लोकानां च हितार्थाय तस्मात् तां पूजयाम्यहम्। लेखनी स्थायी दिव्ये नमः इस नाम मंत्र द्वारा गंध पुष्प अक्षत छोड़ करके आदि से पूजन कर इस प्रकार प्रार्थना करें। ओम शास्त्राणां व्यवहाराणां विद्यानाम् अपराध्यत अतस्त्वां पूजयिष्यामि मम हस्ते स्थिरा भव। सरस्वती पंज का वही खाता पूजन। पंज का वही वासना तथा थैली में रोली या केसर युक्त चंदन से स्वस्तिक चिन्ह बनाएं तथा थैली में 5 हल्दी की गांठें, धनिया, कमल गट्टा, अक्षत, दुर्वांग और द्रव्य रखकर उसमें माँ सरस्वती की पूजा करें। सर्वप्रथम माँ सरस्वती जी का ध्यान करें। या कुंदेन्दु तुषार हार धवला या सुप्रवस्ताव्रता या वीणा वरदंड मंडित करा या श्वेत पद्मासना या ब्रह्माच्युत शंकर प्रभृति वै देवै सदा वंदितां सामं पातु सरस्वतीं भगवतीं निहशेषजाड्यापहा। ओम वीणा पुस्तक धारिण्ये श्री सरस्वती नमः इस नाम मंत्र से गंध आदि उपचारों द्वारा पूजन करें।